तो धिया ही तो ये ander कैसी के आपके जो आसांई मेंट रही है उनका जो स्टेटस उसको अपडेट किया गया था इससे पहले को ये उनक्तिनकों साव alors ये सकते हो यहां पर देख सकते हो यहां पर देस कर रहें 3 तीन Assignment Update हुए है, status update हुआ है और इस वाले में एक student का assignment यहां पर update हुआ है और 11 October को जो status है यह update किया गया है, तो कई सारे students के assignment update हो रहे हैं और अल्मोस्ट हर दूसरे तीसरे दिन एकनू की तरफ से जो assignment status है उसको update किया जा रहा है लेकिन अभी भी बहुत सारे students ऐसे हैं जिनके assignments को submit हुए काफी time हो चुका है यानि कि 6-7 महीन हो चुका है लेकिन उनके assignments का जो status है वो update नहीं हुआ है और कई सारे स्टुडेंट हैं जिनके बाकि सारे subject के assignment status update तो हो गये हैं लेकिन उनका एक दो सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनका असाइन्मेंट काफी टाम से अपडेट नहीं किया गया है तो ऐसे में आप क्या कर सकते हो किसी आपको कॉंटेक्ट करना पड़ेगा इसी ये बारे में आपको बताऊंगा वाप इस वीडियो को लाज तक जरूर देख लेना लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक नूँ से रिलेटेड हर अपडेट और इंफर्मिशन के लिए एक नूँ बड़ी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना तो देखिए सबसे फिरल दम आपको एक बार बता जिता हूँ कि जब भी आप Assignments को Submit करते हो चाहें फिर आप Assignments को Online Submit करते हो चाहें फिर आप Assignments Offline Submit करते हो आपको एक Receipt दी जाती है और वो Receipt आपको समाल के रखनी होती है क्योंकि वो एक प्रूफ होता है कि आपने जो है Assignments को Submit किया है और आपको वो List कभी भी आपको कोई प्रॉब्लम होती है जैसे कि अभी आपका Assignments Update नहीं हो रहा है तो वो List आपके काम आती है आपको सबसे पहला तो यह चेक करना है आपके अगर Assignments Update नहीं होए है आपकी जो Assignments Status अब अपडेट नहीं होए है तो इगनू की तरफ से इगनू Regional Center की जो वेबसाइट होती है महाँ पर यह चेक करना है अपनी Regional Center की वेबसाइट पर कि क्या आपके Regional Center की वेबसाइट ने कोई ऐसी लिस्ट अपडेट की है जिसमें Students के जो Assignments एकसेट हुए है वो Update की गई है या नहीं क्या उसमें आपका नाम है या नहीं आपके जितने भी Assignments हैं क्या उसमें वो List में आपका नाम है या नहीं है क्योंकि यह list हर regional center की तरफ से की जाती है तैयार और कुछ regional center इस list को update करते हैं उनकी website पर कुछ regional center नहीं करते हैं तो अगर आपके regional center ने ऐसी list of online update नहीं किया है website पर तो आपको अपने regional center को visit करना है और अपने जो receipt है assignments की उसको अपने साथ जरू लेके जाना है वो list आपका एक proof है कि आपने assignments को submit किया है वो list बहुत जरूरी है आपको उस receipt को दिखाना पड़ेगा और उनको बोलना पड़ेगा कि आपके जो assignment है वो काफी time से उनका status update नहीं हुआ है और आपको वो list चेक करनी है तो वो आपको list को check करवा देंगे उसमें आपको कुछ नहीं करना है उनके पास वो list होती है वो आपको list बता देंगे या फिर वो आपको check करवा देंगे उस list को जिससे आपको confirm हो जाएगा कि आपके assignment तो accept हो गए है लेकिन उनके अभी marks update नहीं होए है या फिर वो checking process में है या जो भी है वो आपको confirm कर देंगे तो ये एक तरीका है आपकी जो assignment की जो problem है उसको solve करने का आपको confirmation हो जाएगी कि आपके assignment accept होए है reject नहीं होए है तो आप ऐसा अपने regional center जाकर वो receipt assignment receive की जो होती है उसको दिखा कर ये check कर सकते हो बहुत सारे students बोल रहेते कि उनके assignments के जो status है वो update नहीं होआ है काफी time हो गया है तो ये आप कर सकते हो ये solution है I hope आपको ये video helpful लगी है अगर आपको ये video helpful लगती है तो इस video को जरूर लाइक करना और एगनू से related हर update और information के लिए एगनू बड़ी channel को जरूर सब्सक्राइब कर लेना so thanks for watching this video thank you so much